अगली बड़ी खबर की बात कर लेते हैं। ज्ञानवापी परिसर को लेकर आज का दिन एक बार फिर से बेहद अहम है। सिविल जज महेंद्र कुमार पांडे आज याचिकाकर्ता किरण सिंह की याचिका पर अपना फैसला सुना सकते हैं। याचिका में ज्ञानवापी परिसर में सर्वे के दौरान मिले कथित शिवलिंग की तत्काल पूजा शुरू करने की इजाजत देने की मांग की गई है। किरण सिंह ने साथ ही पूरा परिसर हिंदुओं को सौंपने, मुस्लिमों की एंट्री पर बैन लगाने की भी मांग की है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद ज्ञानवापी परिसर में मिले कथित शिवलिंग और आसपास के पूरे इलाके को सील किया जा चुका है, तो वहां किसी के भी जाने की इजाजत अभी नहीं है। और ऐसे में अब देखना यह अहम होगा कि क्या सिविल जज इस मामले पर फैसला सुनाते हैं। अब चलिए हम आपको बता दें कि याचिका उन पांच महिलाओं की है क्या, जो अलग-अलग याचिकाएं हैं जिसमें ज्ञानवापी परिसर में श्रृंगार गौरी की पूजा की मांग की गई थी। ये याचिका किरण सिंह विसेन ने दाखिल की है, जिसमें तीन मांगे हैं। पहली मांग ये कि सर्वे के दौरान मिले तथाकथित शिवलिंग की तत्काल पूजा शुरू करने की इजाजत हो। दूसरी मांग ये है कि पूरा ज्ञानवापी परिसर हिंदुओं को सौंपा जाए। और तीसरी मांग ये है जिसमें कहा गया कि परिसर में हिंदुओं की एंट्री जारी रहे और मुस्लिमों की एंट्री पर बैन लगना चाहिए। ये मांग और जिस पर आज फैसला आना है। इसके पहले वाराणसी के जिला जज ने हिंदू पक्ष की उस याचिका को खारिज कर दिया था जिसमें शिवलिंग की कार्बन डेटिंग समेत वैज्ञानिक जांच की मांग की गई थी। इसके बाद हिंदू पक्ष सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी में है। इसी बीच आज सिविल जज महेंद्र कुमार पांडे इसी केस से जुड़े किरण सिंह की याचिका पर अपना फैसला सुनाने वाले हैं। लिहाजा सुरक्षा आज कड़ी हो गई है। और हमारे सहयोगी भास्कर मिश्रा इस वक्त जुड़ चुके हैं हमारे साथ। भास्कर, आज का दिन भी ज्ञानवापी को लेकर बेहद अहम, क्योंकि आज जिस याचिका को लेकर सुनवाई होनी है उसको लेकर काफी लंबे वक्त से इंतजार भी किया जा रहा है कि आखिर फैसला क्या आएगा, क्या तैयारी वहां पर?
देखिए, दो चीज है। जो प्रमुख याचिका थी पांच वादी महिलाओं के द्वारा, उससे ये बिल्कुल अलग है। सर्वे में जब तथाकथित शिवलिंग मिला था, उसके बाद विश्व वैदिक सनातन संघ के प्रमुख जितेंद्र सिंह विसेन की पत्नी किरण सिंह विसेन ने एक याचिका डाली थी, जिसमें ये कहा गया था कि जो शिवलिंग मिला है उसे वो आदि विश्वेश्वर का है और वहाँ पे पूजा अर्चना का अधिकार उनको मिलना चाहिए और वो पूरा परिसर हिंदू को सौंप देना चाहिए और मुस्लिम की एंट्री पे बैन लगाना चाहिए। ये तीन मांग, और इसको फास्ट ट्रैक कोर्ट में भेजा गया था और ये मामला चलने लायक है या नहीं, इस पे आज फैसला आना है। फास्ट ट्रैक कोर्ट में इसकी सुनवाई चल रही है, काफ़ी तीन महीने तकरीबन हो गए हैं और आज ये तय हो जाएगा कि किरण सिंह विसेन की जो मांग है वो याचिका सुनने लायक है या नहीं। लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं, जहां मेन याचिका जिस पे सुनवाई होना है और ये तय नहीं हुआ है कि वो आदि विश्वेश्वर का शिवलिंग है, उससे पहले पूजा अर्चना का अधिकार कैसे दिया जाएगा, ये एक बड़ा सवाल है।
अगर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ये कहा कहा गया है कि वो वजू खाना का एरिया जो है उसको सील रखा जाए, वहाँ पे एंट्री किसी की नहीं दी जाए, ऐसे में कैसे पूजा अर्चना का अधिकार दे दिया जाएगा बिना ये तय किए हुए कि वो शिवलिंग है। इसके अतिरिक्त अगर वहाँ पे उस gyanvapi परिसर में आज भी आ, मुस्लिम जाके नमाज अता करते हैं तो उनको कैसे रोक दिया जाएगा, ये एक प्रमुख सवाल है जिसका जवाब मिलेगा।
जी।
तो ये माना जा रहा है कि सिर्फ और सिर्फ किरण सिंह विसेन के द्वारा
नमाज अदा जरूर करते हैं भास्कर, लेकिन वजू खाने के इस्तेमाल पर फिलहाल पाबंदी है जब तक इसको लेकर पूरा कोई फाइनल फैसला नहीं आता। लेकिन जरा ये बताइए कि आज सुनवाई का वक्त क्या रखा गया है, सुनवाई कब शुरू होगी और आज तैयारी क्या है सुनवाई को लेकर, सुरक्षा के क्या इंतजामात हैं वहां पर?
और देखिए दो बजे के बाद इस पे सुनवाई होगी और माना जा रहा है ढाई से तीन के बीच में फैसला आ जाएगा। तैयारी जब कभी भी इस तरह से सेंसिटिव मामले की सुनवाई होती है बनारस के जिला अदालत में, तो पूरे शहर भर में खासकर जो मुस्लिम बहुल इलाका है वहाँ पे सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद कर दी जाती है। जो पूरा परिसर है, कोर्ट का परिसर है, वहाँ पे मीडिया एंट्री बैन कर दी जाती है। जो बाहर का पूरा रास्ता है वहाँ पे सुरक्षा कर्मियों की तादाद बढ़ाई जाती है और इसके साथ साथ जो पूरे शहर भर में जो सुरक्षा कर्मी उनको अलर्ट मोड पे रखा जाता है कि अगर फैसला कुछ भी आए तो ऐसा ना हो कि एक पक्ष जश्न मनाने लगे और उसका फिर प्रतिकार हो और शहर का माहौल खराब हो। तो ये कोशिश हर बार होती है जब कभी भी gyanvapi से संबंधित किसी भी मामले की सुनवाई होती है। और खासकर इस मामले की अगर बात करें तो ये अंदाज़ा लगाइए, अगर ये मांग की जा रही है कि पूजा अर्चना का अधिकार दे दिया जाए, वहाँ मुस्लिम के प्रवेश पर रोक लगा दिया जाए, अगर इस याचिका को स्वीकार भी कर लिया जाता है और अगर ये मान लिया जाता है।
जी बिल्कुल, और आज इंतजार सभी को है दो बजने का, जब इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई होगी और आज फैसला आना है। आज का दिन भी gyanvapi के लिहाज से बेहद अहम है। भास्कर, फिलहाल बहुत शुक्रिया आपका तमाम अपडेट के लिए। आगे भी आप नजर बनाकर रखिएगा।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।